Welcome students, S K Sangwan Hindi classes में आपका स्वागत है। लेटेस्ट हिंदी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। प्रिय विद्यार्थियों, मैं Sandeep Kumar हिंदी प्राध्यापक आज आपके सामने आपकी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो के पद्य खंड से राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, जो तुलसीदास जी द्वारा रचित है, के शेष दो पद्यांश लेकर प्रस्तुत हूँ। आज हम इन शेष दो पद्यांशों की व्याख्या करेंगे। शुरू करते हैं। तुम तो काल हाक जनु लावा, बार बार मोही लागी बुलावा, सुनत लखन के वचन कठोरा, परसु सुधारी धरेउ कर घोरा, अभी जनी देई दोसु मोहि लोगु, कटुबादी बालकु बद जोगु, बालक बिलोकी बहुत मैं बाचा, अब ये हूँ मरनी हार भासाचा, कौशिक कहा छमई अपराधु, बाल दोष गुण गनई न साधु, खर कुठार मैं अकरुण कोही, आगे अपराधी गुरुद्रोही, उत्तर देत छोड़ूं बिनु मारे, केवल कौशिक शील तुम्हारे, न तै यही काटी कुठार कठोरे, गुर ही उरिन होतऊं शर्म थोरे, गाधी सुनु कह हृदय हसी, मुनि ही हरिहरे सूझ, आय मैं खांड न उखमय, अज हूँ न बूझ अभूज। शब्दार्थ देखिए, कालू मृत्यु, जनु मानो, हाँक लावा जबरदस्ती ले आना, मोही लागी मेरे लिए, सुधारी सुधार करके, धरेऊ रख लिया, कर हाथ में, घोरा भयंकर, दोसु दोष, मोही मुझे, लोगु लोगो, कटुबादी कड़वे वचन बोलने वाला, बालकू बालक, वध जोगु वध के योग्य, बालक बच्चा, बिलोकी मानकर या देखकर, मैं बाचा बचाया क्षमा किया, ये हूँ यही, मरने हार मरने को तैयार, मरने योग्य, भाषाचा हो गया है, साचा सचमुच में, सच में, सत्य में, कौशिक विश्वामित्र, क्षमई क्षमा करो, अपराधु अपराध, बाल बच्चे, दोष गुण गुण और दोष, गनई गन्ना करना गिनना, न नहीं साधु सज्जन, खर भयंकर प्रखर तेज, कुठार कुल्हाड़ा, अकरुण दया रहित, को ही क्रोधी, गुरुद्रोही गुरु का विद्रोह करने वाला, शील व्यवहार स्वभाव, काटी काट देता कुठार कुल्हाड़े से, कठोर कठोर कुल्हाड़े से, गुर ही गुरु के उरीण मुक्त हो जाता, होता हो जाता श्रम परिश्रम में थोड़े थोड़े से। गाधी सुनु गाधी ऋषि के पुत्र अर्थात विश्वामित्र कह हरिदे हृदय में हंसी हंसकर, मुनि ही मुनि को हरिहरे हरा ही हरा सूझ दिखाई दे रहा है। अयमय खांड, अयमय खांड मतलब लोहे की खांड, न उखमय न की गन्ने की, उखमय गन्ने की खांड। अज हूँ अब भी बूझ समझता है अबूझ अज्ञानी। ये शब्दार्थ है आपके। प्रसंग देखिए, प्रस्तुत पद्यांश हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो में संकलित राम लक्ष्मण परशुराम संवाद से लिया गया है। मूल रूप से यह संवाद रामचरितमानस के बालकांड से अवतरित है। इसके रचयिता गोस्वामी तुलसीदास जी हैं। धनुष भंग के बाद जनक की सभा में परशुराम जी आते हैं और पूछते हैं, शिव धनुष को किसने तोड़ा? राम उन्हें विनय पूर्वक समझाने की कोशिश करते हैं, परंतु जब वे नहीं मानते तो लक्ष्मण परशुराम जी से मुखातिब होते हैं, आमना सामना होता है। इन पंक्तियों में लक्ष्मण परशुराम के मध्य हुए वार्तालाप, बातचीत, संवाद का ही वर्णन है। व्याख्या देखिए, तुम तो कालू हाक जन उलावा, तुम तो मानो मेरे लिए मृत्यु को हाँक कर जबरदस्ती, बार बार मोही लागी बुलावा, कि बार बार मोही मेरे लिए बुला रहे हो। तुम तो मानो मृत्यु को जबरदस्ती हाँक कर बार बार मेरे लिए बुला रहे हो। सुनत सुनकर लखन लक्ष्मण के वचन कठोरा, लक्ष्मण के इन कठोर वचनों को सुनकर परशु सुधारी, परशु का मतलब यहाँ पर फरसा, परशु सुधारी फरसा सुधारा, अच्छी तरह पकड़ा, दरेऊ तैयार किया कर हाथों में गोरा भयंकर। परशुराम जी ने अपने हाथों में फरसे को अच्छी तरह से धारण किया, पकड़ा। अब जनी देई दोसु मोही लोगु, अब दोसु दोष मोही मुझे लोगु, सभा में उपस्थित लोगों अब मुझे दोष मत देना। कटुवादी कड़वे वचन बोलने वाला बालकू बालक वध जोगु वध के योग्य है। परशुराम जी सभा में उपस्थित लोगों से कहता है कि अब मुझे दोष मत देना, ये कड़वे वचन बोलने वाला बालक अर्थात लक्ष्मण तो वध के योग्य ही है। बालक बिलोकी बहुत मैं बाचा, बालक बिलोकी देखकर मानकर समझकर बहुत मैं बाचा, मैंने बचाया छोड़ा, बालक समझकर मैं इसे छोड़ रहा था, मैंने इसे बचाया। अब ये हूँ मरनी हार भाषाचा, लेकिन सचमुच में अब यही मरने को तैयार हो गया है। अर्थात मैं तो इसको बालक समझकर छोड़ना चाहता था, लेकिन अब यही मरने को सचमुच में सत्य में तैयार हो गया है। कौशिक कहा क्षमही अपराधु, कौशिक विश्वामित्र कहा कहने लगे क्षमही क्षमा करो अपराधु अपराध। कौशिक ने विश्वामित्र ने परशुराम जी से कहा कि इनका अपराध क्षमा करो, माफ करो। बाल दोष गुण गणई न साधु, साधु का मतलब सज्जन लोग, सज्जन लोग बच्चों के गुण और दोषों की गिनती नहीं करते, इसलिए आप लक्ष्मण का अपराध माफ करें। खर कुठार मैं अकरुण को ही आगे अपराधी गुरुद्रोही, उत्तर देत छोड़ूं बिनु मारे केवल कौशिक शील तुम्हारे। खर कुठार की मेरा भयंकर फरसा है, प्रखर तेज फरसा है, मैं दया रहित निर्दयी, क्रोधी और मेरे सामने गुरु के खिलाफ विद्रोह करने वाला अपराधी खड़ा है, उत्तर दे जो मुझे बार बार उत्तर दे रहा है, छोड़ूं बिनु मारे, उसको बिना मारे छोड़ रहा हूं, बिना इसकी हत्या किए, बिना इसका वध किए छोड़ रहा हूं। केवल कौशिक शील तुम्हारे, हे विश्वामित्र, केवल तुम्हारे सहनशील, तुम्हारे स्वभाव के कारण ही मैं इसे बिना मारे छोड़ रहा हूं, नहीं तो मेरा तेज फरसा है, भयंकर फरसा है, मैं दया रहित और क्रोधी स्वभाव का हूं और मेरे सामने गुरु के खिलाफ विद्रोह करने वाला ऐसा अपराधी खड़ा है जो मुझे बार बार उत्तर दे रहा है, लेकिन मैं तुम्हारे शील स्वभाव के कारण ही इसे बिना मारे छोड़ रहा हूं। न तय नहीं तो ये ही काटी कुठार कठोरी, नहीं तो इसको इसी कठोर कुल्हाड़े से यही काट देता, नहीं तो मैं इसी कठोर कुल्हाड़े से यही लक्ष्मण के टुकड़े टुकड़े कर देता। गुर ही उऋण, गुर के ऋण से उऋण मुक्त हो जाता, होता हो जाता श्रम थोड़े, थोड़े से परिश्रम में, और थोड़े से परिश्रम से ही गुरु के ऋण से भी मुक्त हो जाता। गाधी सुनू कह हृदय हसी, मुनि ही हरिहरे सूझ। परशुराम जी की ये बातें सुनकर गाधी के पुत्र विश्वामित्र हृदय में हंसते हुए कहने लगे, मुनि ही हरि हरे सूझ, कि परशुराम जी को तो सब कुछ हरा ही हरा सूझ रहा है, दिखाई दे रहा है। अर्थात परशुराम जी को भी राम लक्ष्मण सामान्य क्षत्रिय योद्धा लग रहे हैं। अय मैं खांड न उख में, अज हूं न बूझ अबूझ। अय मैं खांड, किए तो लोहे की खांड है, खांडे हैं, न कि उखमय गन्ने की खांड। अज हूं अब भी न बूझ अबूझ, अब भी इस ज्ञानी को ये बात समझ में नहीं आई है कि राम और लक्ष्मण तो लोहे की खांड है, न कि गन्ने की खांड जो मुंह में रखते ही पिघल जाएगी। फिर देखो एक बार, तुम तो कालू हाक जनु लावा, बार बार मोही लागी बोलावा, सुनत लखन के वचन कठोरा, परसु सुधारी धरेउ कर घोरा। लक्ष्मण परशुराम जी से कहते हैं कि आप तो मेरे लिए मृत्यु के देवता यमराज को जबरदस्ती बार बार मेरे लिए बुलाकर ला रहे हैं। सुनत लखन के वचन कठोरा, पर सुधारी धरेउ कर घोरा। लक्ष्मण के कठोर वचनों को सुनकर परशुराम ने अपने हाथ में अपने भयंकर फरसे, फरसे को अच्छी तरह पकड़ा। अब जनी देई दोसु मोहि लोगु, कटुवादी बालकु बजोगु। सभा में उपस्थित लोगों, अब मुझे दोष मत देना, कड़वे वचन बोलने वाला यह बालक वध के योग्य है। बालक बिलोकी बहुत मैं बाचा, बच्चा समझकर मैंने इसे बहुत छोड़ा। अब ये हूँ मरनी हार भाषाचा, लेकिन अब ये तो सचमुच में सत्य में ही, सच में ही मरने को तैयार हो गया है। कौशिक कहा क्षमई अपराधु, बाल दोष गुण गनई न साधु। तब विश्वामित्र जी कहते हैं कि आप इनका अपराध माफ करो। कौशिक का अर्थ विश्वामित्र, आप इनका अपराध माफ करो। सज्जन लोग तो बच्चे के गुण दोषों की गणना या गिनती नहीं करते। खर कुठार मैं अकरुण को ही, आगे अपराधी गुरुद्रोही कि मेरा प्रखर तेज फरसा है, मैं दया रहित और क्रोधी स्वभाव का हूँ और मेरे सामने ऐसा गुरुद्रोही अपराधी खड़ा जो बार बार मुझे उत्तर दे रहा है। छोड़ू बिनु मारे केवल कौशिक शील तुम्हारे, इसे मैं बिना मारे केवल विश्वामित्र तुम्हारे स्वभाव के कारण ही लक्ष्मण को बिना मारे छोड़ रहा हूँ। न तो ये ही काटी कुठार कठोरे, नहीं तो यहीं पर इस कठोर फरसे से लक्ष्मण के टुकड़े टुकड़े कर देता। गुर ही उऋण होतो श्रम थोरे, और गुरु के ऋण से थोड़े से परिश्रम में मुक्त हो जाता, थोड़े से परिश्रम से ही गुरु के ऋण से मुक्त हो जाता। गाधी सुनु कह हृदय हसी, मुनि ही हरिहरे सूझ। गाधी सुनी, गाधी के पुत्र विश्वामित्र मन ही मन हंसते हुए कह रहे हैं कि परशुराम को सब कुछ हरा ही हरा दिख रहा है। आए मैं खांड न उख में अजहू न बूझ अबूझ। गाधी ऋषि के पुत्र विश्वामित्र हृदय मन ही मन में हंसते हुए कह रहे हैं कि परशुराम को सब कुछ हरा ही हरा सूझ रहा है, अर्थात परशुराम को राम और लक्ष्मण सामान्य क्षत्रिय योद्धा दिखाई दे रहे हैं। ऐ मैं खांड नौख में कि ये तो लोहे के खांड हैं, न कि गन्ने की खांड जो मुंह में रखते ही पिघल जाएगी। अजहू न बूझ अबूझ, अब भी आया ज्ञानी ऋषि कोई बात समझ में नहीं आई है। भाषागत विशेषताएं देखिए। भाषा साहित्यिक अवधि भाषा है, तत्सम तद्भव शब्दावली का प्रयोग किया गया है, ओज गुण सर्वत्र व्याप्त है, वीर और रौद्र रस का परिपाक हुआ है, चौपाई और दोहा छंद का प्रयोग है, भाषा में व्यंजना शक्ति का भी प्रयोग हुआ है। अलंकार देखिए, तुम तो कालू हाक जनु लावा, में जनु आने के कारण जनु शब्द वाचक शब्द है उत्प्रेक्षा अलंकार का। तुम तो मानो मेरे लिए, मानो आया ना, संभावना व्यक्त की है, मृत्यु के देवता को हाक कर लाए हो, तो यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। बार बार मोही लागी बुलावा, बार बार एक ही शब्द समान अर्थ में एक जगह प्रयुक्त हो, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। कर घोरा रवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। देई दोसु दैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। कटुबादी बालकु बज्जोगु, बालकु बज्जोगु बैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। बालक बिलोकी बैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। केवल कौशिक कैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। काटी कुठार कठोरे कैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। हृदय हसी हैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। अय में खांड नौख में, यहाँ पर अपनहुति अलंकार है। अगले पद्यांश की व्याख्या देखिए। कहेऊ लखन मुनि शीलु तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। माता पितई उरिन भय के, गुर रिनु रहा सोचू बड़ जी के। सो जनु हमरे ही माथे काढ़ा, दिन चली गए ब्याज बड़ बाढ़ा। अब आनिए व्यवरिया बोली, तुरत देऊ मैं थैली खोली।
सुनी कटुवचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। भृगुवर परसु देखा बहु मोही, विपर बिचारी बचौ नृपद्रोही। मिले न कभू सुभट रन गाढ़े, द्विज देवता घर ही के बाढ़े। अनुचित कही सबु लोगु पुकारे, रघुपति सैन ही लखनु नेवारे। लखन उत्तर आहुति सरिस, भृगुवर कोपु कृशानु। बढ़त देखी जल संवचन बोले रघुकुल भानु। शब्दार्थ देखिए, शीलु स्वभाव नहीं जान जानता विदित जानता है संसारा संसार, उऋण रणमुक्त बहे हो गए निके बलि प्रकार से, गुरु ऋणु गुरु का ऋण, सोचूं चिंता में बड़ बड़ी जी हृदय, जनु मानो माथे मस्तक पर काढ़ा, माथे काढ़ा हमारे माथे पर निकाला, हम पर निकालना, बड़ बहुत बाढ़ा बढ़ गया, आनिए लाओ व्यवरिया हिसाब किताब करने वाला, तुरंत शिघर देऊं देता हूँ। भृगु और भृगु ऋषि के पुत्र परशुराम जी, परशु फरसा देखा बहु देखा रहे हो मोही मुझे, विपर ब्राह्मण विचारी मानकर बचऊं बच रहे हो नृपद्रोही राजाओं का के खिलाफ विद्रोह करने वाले। कभू कभी सुभट वीर योद्ध रण युद्ध भूमि में द्विज देवता ब्राह्मण देवता बाढ़े वीर अनुचित गलत रघुपति राम ने सैन ही आंखों के इशारे से निवारे रोका। सरिस के समान भृगुवर कोपु कृशानु भृगुवर परशुराम की क्रोध रूपी अग्नि, जल सम जल के समान, शीतल वचन बोले रघुकुल भानु श्री राम। ये शब्दार्थ थे आपके। प्रसंग आपका वही रहेगा। व्याख्या देखिए, कहेऊ लखन मुनि शीलु तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। लक्ष्मण जी कहते हैं, हे मुनिवर परशुराम जी, आपके स्वभाव के बारे में कौन नहीं जानता, जान विदित संसारा, सारा संसार आपके स्वभाव के बारे में जानता है। लक्ष्मण कहने लगा, हे परशुराम जी, आपके स्वभाव के बारे में तो कौन नहीं जानता, ये सारा संसार आपके स्वभाव के बारे में जानता है। माता पिता ही उऋण भय निके, माता और पिता के ऋण से तो आप पहले ही मुक्त हो चुके हैं। गुरु ऋणु रहा, गुरु का ऋण शेष है, सोचू बड़ जी के। आपके हृदय में यही चिंता रहती है कि आप पर गुरु का ऋण बाकी है, कि आप गुरु के ऋण शेष रहने के कारण बड़े चिंतित रहते हैं। सो जनु हमरे ही माथे काढ़ा, और उसे मानो हमारे मस्तक पर निकालना चाहते हो, अर्थात हमें मारकर आप गुरु के ऋण से मुक्त होना चाहते हो। दिन चली गए ब्याज बढ़ बाढ़ा, और कई दिन बीत गए, इस कारण गुरु के ऋण का ब्याज बढ़कर बहुत हो गया होगा। अब आनिए व्यवरिया बोली, अब आप किसी हिसाब किताब करने वाले को बुला लाओ, तुरंत देऊं मैं थैली खोली, मैं थैली खोल कर तुरंत हिसाब करके आपको गुरु के ऋण से मुक्त कर दूंगा। सुनी कटु वचन कुठार सुधारा। परशुराम ने कड़वे वचन सुनकर अपने फरसे को अच्छी तरह पकड़ा। हाय हाय सब सभा पुकारा और सारी सभा में उपस्थित लोग हाय हाय कर पुकार उठी। भृगुवर परसु देखा बहु मोही, भृगुवर परशुराम जी परसु फरसा देखा बहु, बार बार दिखा रहे हो मोही मुझे। हे परशुराम जी, आप मुझे बार बार फरसा दिखा रहे हो। विप्र विचारी बचो नरपद्रोही, हे राजाओं के खिलाफ विद्रोह करने वाले ऋषिवर मुनिवर, आप ब्राह्मण होने के कारण बच रहे हैं। मिले न कभू सुबट रन गाडे, लग कभू कभी भी सुबट वीर रन युद्ध भूमि में, आ, शायद आपको युद्ध भूमि में कभी वीर योद्धाओं से आपका सामना नहीं हुआ है या युद्ध भूमि में आपको कभी वीर योद्धा नहीं मिले हैं। द्विज देवता घर ही के बाडे, हे ब्राह्मण देवता आप तो घर के ही वीर या घर के ही शेर लगते हैं, घर के ही वीर लगते हैं। अनुचित कही सबू लोगों पुकारे, सभा में उपस्थित सभी लोगों ने कहा कि लक्ष्मण ने ये गलत कहा, अनुचित कहा है। रघुपति सैन ही लखनऊ निवारे, और राम ने, श्री राम ने आंखों के इशारे से लक्ष्मण को रोका। लखन उत्तर आहुति सरिस, लक्ष्मण के उत्तर आहुति के समान भृगुवर कोपु कृशानु, परशुराम की क्रोध रूपी अग्नि को भड़काने वाले थे कि लक्ष्मण के उत्तर परशुराम की क्रोध रूपी अग्नि को आहुति के समान भड़काने वाले थे। बढ़त देखी जल संवचन बोले रघुकुल भानु, और परशुराम की क्रोध रूपी अग्नि को बढ़ते देखकर जल के समान शीतल वचन श्री राम कहने लगे। श्री राम ने परशुराम की क्रोध रूपी अग्नि को बढ़ते देखकर जल के समान शीतल वचन कहे। एक बार फिर देखो, कहे उ लखन मुनि शीलू तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। हे परशुराम जी, आपके शील स्वभाव के बारे में कौन नहीं जानता, अर्थात सारा संसार आपके स्वभाव के बारे में जानता है। माता पिता ही उऋण भय निके, माता और पिता के ऋण से तो आप बहुत पहले ही मुक्त हो चुके हैं। गुरु गुरु ऋणु रहा सोचू बड़ जी के, आप पर अब गुरु का ऋण बाकी है और यही आपके हृदय में चिंता रहती है। सो जनु हमरे ही माथे काटना, आप उस ऋण को हमारे मस्तक पर निकालना चाहते हो, अर्थात हमें मारकर गुरु के ऋण से मुक्त होना चाहते हो। दिन चली गए ब्याज बढ़ बाढ़ा, और समय बीतने के कारण आप पर गुरु के ऋण का ब्याज बहुत बढ़ गया होगा। अब आनिए व्यवहारिया बोली, अब आप किसी हिसाब किताब करने वाले को बुला लाओ, तुरंत देऊं मैं थैली खोली, मैं थैली खोलकर तुरंत आपको गुरु के ऋण से मुक्त कर दूंगा। सुनी कटु वचन कुठार सुधारा, कड़वे वचन सुनकर परशुराम जी ने अपना फरसा संभाला। हाय हाय सब सभा पुकारा, सारी सभा में उपस्थित लोग हाय हाय पुकारने लगे। भृगुवर परशु देखा बहु मोही, विपर बिचारी बचू नृपद्रोही। हे परशुराम जी, आप मुझे बार बार अपना फरसा दिखा रहे हैं, ब्राह्मण होने के कारण हे राजाओं के खिलाफ कर विद्रोह करने वाले मुनिवर आप बच रहे हैं। मिले न कभू सुबठ रन गाडे, आपको युद्ध भूमि में शायद कभी वीर नहीं मिले, अर्थात युद्ध भूमि में आपका सामना कभी वीरों से नहीं हुआ। द्विज देवता घर ही के बाड़े, अरे ब्राह्मण देवता आप तो घर के ही शेर हैं या घर के ही वीर है। अनुचित कही सबु लोगु पुकारे, सभा में उपस्थित सभी लोगों ने कहा कि लक्ष्मण ने ये बात अनुचित कही, गलत कही। रघुपति राम ने शयन ही आंखों के इशारे से लखनऊ लक्ष्मण को निवारे रोका। राम ने अपनी आंखों के इशारे से लक्ष्मण को रोका। लखन उत्तर आहुति सरिस, लक्ष्मण के उत्तर आहुति के समान। भृगुवर कोपु कृशानु, भृगुवर परशुराम की कोपु क्रोध रूपी कृशानु अग्नि, परशुराम की क्रोध रूपी अग्नि को लक्ष्मण के उत्तर आहुति के समान भड़काने वाले थे। बढ़त देखी जल संवचन बोले रघुकुल भानु, रघुकुल भानु श्री राम। परशुराम की क्रोध रूपी अग्नि को बढ़ते देखकर श्री राम जल के समान शीतल वचन कहने लगे। भाषागत विशेषताएं देखिए, साहित्यिक अवधि भाषा का प्रयोग हुआ है, तत्सम तद्भव शब्दावली का प्रयोग हुआ है, ओज गुण सर्वत्र व्याप्त है, रुद्र और वीर रस का परिपाक हुआ है, दोहा चौपाई छंद का प्रयोग हुआ है, व्यंजना शक्ति का प्रयोग हुआ है। अलंकार देखिए, सो जनु हमरे ही माथे काढ़ा, उसे मानो हमारे मस्तक पर निकालना चाहते हो, संभावना व्यक्त की गई है, उत्प्रेक्षा अलंकार है। ब्याज बड़ बाढ़ा बैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। व्यवरिया बोली बैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। थैली खोली लयवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। हाय हाय, एक ही शब्द की समान अर्थ में एक जगह आवृत्ति हो वहां पर पुनरुक्ति प्रकाश, हाय हाय में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। विपर विचारी बचो बैवर्ण की आवृत्ति के कारण अनुप्रास अलंकार है। लखन उत्तर आहुति सरिस भृगुवर कोपु कृशानु, तो सरिस आ गया, सरिस वाचक शब्द उपमा में होता है, लक्ष्मण के उत्तरों की तुलना आहुति से की गई है, तो यहाँ उपमा अलंकार है पूरी पंक्ति में, लखन उत्तर आहुति सरिस भृगुवर कोपु कृशानु। और यहाँ भृगुवर की क्रोध रूपी अग्नि, भृगुवर कोपु कृशानु में रूपक अलंकार है। बढ़त देखी जल संवचन बोले रघुकुल भानु, और जल संवचन फिर उपमा अलंकार है यहाँ पर, ऊपर सरिस के कारण उपमा है, यहाँ पर सम के कारण उपमा है। रघुकुल भानु श्री राम। पूरे पद्यांश में अनुप्रास अलंकार की छटा दर्शनीय है, उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है, यहाँ पर इन पंक्तियों में उपमा अलंकार का प्रयोग हुआ है। इसी के साथ आपकी व्याख्या यही समाप्त होती है। धन्यवाद।